So hello and welcome back to the video, this is Ayush and आज मेरे साथ में है the all new 2021 Hyundai Alcazar and Hyundai Creta। अब क्रेटा का ही 6 सीटर या 7 सीटर वर्जन आप alcazar को बोल सकते हो, और जब ये आने वाली थी तब अपन यही बोल रहे थे कि क्रेटा 6 सीटर और 7 सीटर कॉन्फ़िगरेशन के साथ में इंडियन मार्केट में लॉन्च होगी, बट इसे alcazar कंपनी ने नाम दिया है। इस गाड़ी के सारे वेरिएंट्स आप लोग देख चुके हो चैनल पे, अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी है तो आप लोग देख सकते हैं। अभी इस वीडियो में सिर्फ मैं आप लोगों का एक बहुत बड़ा डाउट क्लियर करने वाला हूं, जो कि मेरी वीडियोस को देखने के बाद में कई सारे लोगों के क्वेश्चंस आए कि क्रेटा लेनी चाहिए या alcazar लेनी चाहिए। सपोज आप लोगों का बजट है 20 लाख रुपए का, तो आप लोगों को आज इस क्वेश्चन का आंसर मिलने वाला है। 20 लाख रुपए इसलिए लिया क्योंकि कई सारे लोगों का रहता है कि हाँ एस एक्स लेना है, इसका, इसका तो प्रेस्टीज लेना है, प्लेटिनियम लेना है, सिग्नेचर लेना है, जो भी है, तो लाइक कम से कम 15 से 20 लाख रुपए का बजट चाहिए, बिकॉज इसकी प्राइस आप लोगों को पता है, नहीं पता है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं। एंड क्रेटा के बारे में तो आप लोगों को I know सभी कुछ डिटेल्स पता होगी। तो आज इस वीडियो में सिर्फ यही जानेंगे कि लुक्स जो हैं बाहर से वो गाड़ी के कैसे हैं, इस गाड़ी के लुक्स कैसे हैं, इंटीरियर से ये बैठने में कैसी है और इंटीरियर से ये बैठने में कैसी है। दैट्स ऑल। Features के Comparision जो है वो नहीं करने वाले, बिकॉज इसके कई सारे अलग अलग वेरिएंट्स हैं, ये 3 वेरिएंट्स में आती है, ऑटोमेटिक वर्जन्स में कुछ अलग Features मिलते हैं। तो आप लोगों को इसकी वीडियोस भी सारे चैनल पे मिल जाएगी और इसकी भी अवेलेबल है, आप चाहें तो वो अलग अलग आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि alcazar लेना ज़्यादा सेंस बनाता है या क्रेटा लेना ज़्यादा सेंस बनाता है।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट, अगर आप अपने लिए कोई सेकंड हैंड कार परचेस करना चाहते हैं तो Cars24 पे कर सकते हैं कुछ इस टाइप से। Cars24 पे कई सारी कार्स लिस्टेड हैं, आप अपनी लोकेशन चूज़ करिए, वहां पर जाने के बाद में आप वेबसाइट पे जाइए, कार सेलेक्ट करिए जो आपको पसंद आती है, उसकी सारी रिपोर्ट्स आप लोगों को वहाँ पर मिल जाएगी कि एक्चुअल कंडीशन में वो गाड़ी कैसी है। 360 डिग्री व्यू में आप लोग देख भी सकते हो उस गाड़ी को, कहाँ पर डेंट है, कहाँ पर स्क्रैच है, एट प्रेजेंट उस गाड़ी किस कंडीशन में खड़ी हुई है, वो सभी चीज़ें आप लाइव वहाँ से देख सकते हैं। साथ ही अगर आपको कार पसंद नहीं आती है तो 7 दिन के अंदर अंदर आप कार को वापस से return भी कर सकते हैं। तो इतना अच्छा ऑफर को डेफिनेटली एक बार ट्राई करना चाहिए। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, एक बार ट्राई ज़रूर से करिए।
अब यहाँ पर आप दोनों ही गाड़ियों को देख सकते हैं। क्रेटा ऑलमोस्ट आप लोगों ने देखी होगी, बट एक बार मैं आप लोगों को फिर से alcazar जो है वो बता देता हूँ क्या कुछ डिफरेंसेस आप लोगों को मिलते हैं। वेरिएंट्स, ये एक बेसिक मॉडल है, बट यहाँ पर आप लोगों को ये ऑल एलईडी हेडलैम्प्स और जो भी कॉन्फ़िगरेशन इसके टॉप एंड मॉडल्स में आती है एसएक्स और एसएक्स ऑप्शनल में, वो सभी चीज़ें मिल जाएगी। बट यहाँ पर आप लोगों को बेसिक में ये सभी चीज़ें दी हुई है। ग्रिल जो है वो थोड़ी सी देखने में बड़ी है और थोड़ी सी ज़्यादा प्रीमियम अपील करती है compare to Hyundai Creta. Definitely ये एक ई एक्स मॉडल है जो कि ज़्यादा ऊपर वाला मॉडल नहीं है, तो इससे डेफिनेटली आप लोगों को थोड़ा समझ में नहीं आएगा, बट कहीं ना कहीं आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा कि इसका डिज़ाइन और उसके डिज़ाइन में डिफरेंसेस क्या हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं थोड़ी बड़ी ग्रिल मिलती है, इसमें थोड़ी सी छोटी ग्रिल मिलती है। बाकी जो हेडलैम्प वगैरह की असेंबली है वो सभी चीज़ें सेम रखी गई है। नीचे आप लोगों को एलईडी फॉग लैम्प यहाँ पर मिल जाते हैं, बट यहाँ पर टर्न इंडिकेटर्स ही नीचे दिए गए हैं।
दैट्स ऑल. अब चलते हैं साइड पोर्शन में कि साइड पोर्शन में आपको क्या कुछ चेंजेस मिलते हैं। एक और चीज़ बताते जाऊँ, ये बोनेट जो है वो बिल्कुल सेम है, सेम ये वाली क्रीज यहाँ पर आपको मिलती है और ये शेप मिलता है, एंड सेम यहाँ पर भी आप लोगों को एक ये क्रीज मिलती है और यहाँ पर ये शेप मिलता है। तो फ्रंट से देखने में आप लोगों को दोनों ही गाड़ियाँ ऑलमोस्ट सिमिलर लगेगी। जो बड़ी ग्रिल है वो एक alcazar का प्रीमियमनेस जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ा देती है और डेफिनेटली वो थोड़ी सी प्रीमियम अपील भी करती है। अब साइड में आ जाते हैं और देखते हैं कि साइड में ये गाड़ियाँ कैसी दिखती है। तो ये जो है सेगमेंट में सबसे बड़ी है, segment in the sense Tata Safari को ले लो, हेक्टर प्लस को ले लो या XUV500 को ले लो, 2730 mm का व्हील बेस इसके अंदर मिल जाता है। और डेफिनेटली ये क्रेटा से ऑफकोर्स बड़ी है बिकॉज ये एक 5 सीटर है, ये सेल्टोस का, किक्स का, डस्टर का राइवल है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लेंथ के मामले में alcazar काफ़ी बड़ी और थोड़ी सी ज़्यादा प्रीमियम अपील करती है। यहाँ पर आप साइड में अगर देखेंगे तो इसके जो अलॉय व्हील्स हैं यहाँ पर आप लोगों को बेसिक में स्टील रिम्स वगैरह मिलते हैं और यहाँ पर आपको बेसिक मॉडल में ये 17 इंचेस के टायर्स के साथ में ये अलॉय व्हील्स दिए गए हैं। तो अगेन जो साइड प्रोफाइल है वो भी इस बेसिक मॉडल की थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी अपील करती है जब आप alcazar को देखते हैं कंपेयर टू Hyundai Creta। आप लोगों को यहाँ पर भी बॉडी कलर्ड ORVM और जो डोर हैंडल्स वगैरह मिल जाते हैं, शार्क फिन एंटीना वगैरह मिल जाता है, बट रूफ रेल्स नहीं मिलती है। बट यहाँ पर आप लोगों को रूफ रेल्स भी मिल जाती है बेसिक मॉडल में। अब डेफिनेटली आप बोलेंगे कि इससे ऊपर वाले मॉडल में जाएंगे तो आपको सभी चीज़ें मिल जाएगी, बट हाँ जब बेसिक मॉडल की बात आती है तो इसका मैंने EX मॉडल यहाँ पर रखा हुआ है बिकॉज रेंज डेफिनेटली मेरे पास में यही था, इसीलिए मैंने ये रखा है और यहाँ पर बेसिक था तो ये वाला ले ही लिया, दैट्स ऑल। अब एक बार रियर से मैं आप लोगों को बताता हूँ रियर से क्या कुछ चेंजेस आप लोगों को मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो डेफिनेटली ये एक नया लुक मिलता है, ये क्रेटा से नहीं लिया गया है। इसकी जो टेल लैंप है वो एलईडीज़ में दी गई है, उसमें भी एलईडी है, बट डेफिनेटली यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस लुक के साथ में आता है। अब क्रेटा यहाँ लिखा हुआ नहीं मिलता है, बट alcazar जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा बोल सकते हैं ना कि काइंड ऑफ ब्लैकिश यहाँ पर ये क्रोम यूज़ करा है, उसके ऊपर alcazar लिखा है, उसके ऊपर Hyundai का लोगो। बेसिक मॉडल में भी आप लोगों को यहाँ पर ये डिफॉगर दिए गए हैं, stop mount LED lamps, shark fin antenna और वाइपर वगैरह सारे Features वगैरह मिलते हैं और ड्यूल टिप एग्जॉस्ट मिल जाता है और रिफ्लेक्टर्स भी दिए गए हैं। अब एक बार आ जाते हैं और देखते हैं कि क्रेटा में पीछे क्या कुछ Features वगैरह कंपनी देती है। अब Features के नाम पे डेफिनेटली ये अगेन मैं आप लोगों को बार बार बोल रहा हूँ, सॉरी, हाँ, कई लोगों को थोड़ा सा लग रहा होगा कि ये क्या है, समझ में आ रहा है बेसिक मॉडल है। तो आप देख सकते हैं क्रेटा किस हिसाब से लिखा गया है और ये काइंड ऑफ बेसिक सा दिखा रहा है कि हाँ ये आपका बेसिक मॉडल है। बट जब आप alcazar का बेसिक लेके निकलेंगे तो डेफिनेटली ये चीज़ आपको फील नहीं होगी, बिकॉज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं वाइपर नहीं है, डिफॉगर नहीं है और ऊपर कोई स्टॉप माउंट लैंप भी यहाँ पर नहीं दिया गया है और शार्क फिन एंटीना डेफिनेटली यहाँ पर मिल रहा है। तो कुछ इस टाइप का सीन है। बट बूट स्पेस की जब बात करते हैं तो क्रेटा डेफिनेटली यहाँ पर जीत जाती है, बिकॉज ये एक 5 सीटर है और कई सारा बूट स्पेस जो है वो यहाँ पर आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं अपने लगेज के लिए। और फ्लैट बॉटम जो है वो आपको यहाँ पर मिलता है, फ्लैट फ्लोर मिलता है बूट के लिए।
ट्रे ये दी गई है, तो आराम से सामान जो है वो आप लिफ्ट कर सकते हैं और उतारना चाहें तो उतार भी सकते हैं, ये एक फ़ायदा है। और डेफिनेटली बाकी आप लोग इसको फोल्ड तो कर ही सकते हैं और वो चीज़ उसमें भी हो जाती है। अब चलते हैं alcazar का फ़ायदा देखते हैं कि alcazar अगर आप लेते हैं तो alcazar में आपको क्या कुछ चीज़ें मिलती है और alcazar का बूट जो है वो कैसा दिखाई पड़ता है। यहाँ पर भी आपको सेम ऐसे हाथ से ओपन करना पड़ेगा इसे, इलेक्ट्रॉनिक लिफ्ट यहाँ पर नहीं दी गई है। थोड़ा छोटा जो है यहाँ पर बूट मिलता है, दो आप यहाँ पर आ, बोल सकते हैं ना कि छोटे साइज़ के सूटकेस यहाँ पर रख सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप लोगों को सेवन पैसेंजर्स के लिए या सिक्स पैसेंजर्स के लिए स्पेस मिलती है, जो भी आप वेरिएंट चूज़ करेंगे उसके अकॉर्डिंगली। और बाकी स्पेस सेवर टायर जो है वो यहाँ पर नीचे की तरफ प्लेस किया गया है और वहाँ पर आप लोगों ने देखा बूट के अंदर ही दिया हुआ है ताकि आपको फ्लैट फ्लोर जो है वो बना दिया जाए और हाथ से ही यहाँ पर इसको आपको बंद करना पड़ेगा। बट एक फ़ायदा है, ये पीछे वाली जो थर्ड रो है इसको अगर आप एक्सेस करते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं करते हैं तो इन्हें आप डाउन कर सकते हैं और वहाँ पर जो है अगेन ये क्रेटा से जीत जाती है और कई सारा स्पेस जो है वो यहाँ पर मिल जाता है। और थर्ड रो में भी आप लोगों को इसी को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर सारे Features वगैरह दिए गए हैं। यहाँ पर यूएसबी पोर्ट दी गई है, लेफ्ट साइड में यहाँ पर यूएसबी पोर्ट नहीं है, बट अगर इसके ऊपर वाले वेरिएंट्स में जाते हैं तो वो आपको मिलती है। बट इस रो को कंपेयर नहीं करेंगे अपन क्रेटा से, बिकॉज क्रेटा में ये रो है ही नहीं। तो जो बूट की अगर बात करें तो बूट में डेफिनेटली आगे निकल जाती है जब अगर ये पीछे वाली रो को अपन यूज़ नहीं कर रहे हैं तो। बट एक ऑप्शन इसका प्लस पॉइंट ये हो जाता है कि अगर सपोज आपने ये ले लिया, क्रेटा को नहीं लिया, तो आपके पास ऑप्शन ये रहता है कि अगर कभी छः या सात लोग जाने हैं तो जा सकते हैं, बट क्रेटा में छः या सात लोग आप लोग नहीं जा सकते हो। तो ये एक इसका प्लस पॉइंट है। वापस इसको ऊपर कर देते हैं, मैं अंदर चल के आप लोगों को स्पेस बताऊँगा तो ये मेरे लिए यूज़फुल हो जाएगा कि मेरे को बाद में इसको ऊपर नीचे नहीं करना पड़ेगा। अब तो चलिए स्टार्ट इंटीरियर का इसी से करते हैं। अब इंटीरियर में क्या कुछ चेंजेस वगैरह मिलते हैं तो काफ़ी प्रीमियम इंटीरियर आप लोगों को यहाँ पर मिलता है, जिसमें ब्राउन शेड मिल जाता है जो कि क्रेटा में मिस है। सनशेड जो है वो बेसिक मॉडल में मिल जाते हैं, जो कि वहाँ पर अगेन मिस पॉइंट हो जाता है। अंदर फैब्रिक ही मिलता है बेसिक मॉडल में, आर्मरेस्ट मिल जाते हैं और जो हेडरेस्ट हैं वो आपको एडजस्टेबल मिल जाते हैं। वन टच ये टम्बल डाउन सीट जो है इसका एक ऑप्शन मिलता है, इसको आपको ऐसे करना है, काफ़ी ईजी है, पन्नी में पैक था, थोड़ा सा टाइट लगा मुझे इसलिए। और ये पीछे सीट्स मिल जाती है, ये एक प्लस पॉइंट है इसका alcazar का कि आप इसे यूज़ कर पाएंगे। और अगर यूज़ नहीं करना है तो इसे हैज़न 5 सीटर यूज़ करिए। और काफ़ी पीछे बड़ा सारा बूट स्पेस है जो कि आठ दस दिन का सामान रख के अपनी फैमिली अपने फ्रेंड्स के साथ में ट्रिप में जाके इस गाड़ी को आप एंजॉय कर सकते हैं। तो ये एक इसका प्लस पॉइंट है। और जो ये प्रीमियमनेस जो इसके अंदर मिलती है वो आपको क्रेटा के अंदर मिस होगी। अब उसके अंदर भी जो है रियर सीट देख ली जाए कि रियर सीट में इसमें क्या दिया गया है। तो अगेन थोड़ा सा काइंड ऑफ बोलते हैं कि जो इंडियंस की डिमांड होती है आजकल के, थोड़ा सा लाइट शेड हो, क्लस्ट्रोफोबिक फील ना हो, तो उस टाइप का शेड जो है वो यहाँ पर इस वेरिएंट में मिलता है। डेफिनेटली अगेन यहाँ पर भी आप लोगों को जो है एक फैब्रिक सीट्स ही मिलती है, बट इंटीग्रेटेड हेडरेस्ट यहाँ पर मिलते हैं और यहाँ पर कोई भी आर्म रेस्ट नहीं दिया गया है। तीन लोग यहाँ पर बैठ सकते हैं और सेंटर जो ये टनल का जो बोलते हैं ना कि हम्प है यहाँ पर, तो हम्प भी नॉर्मल है, सेम ऐसा ही alcazar में भी है, तो डिफरेंस कुछ ऐसा है नहीं। और स्पेस भी ऑलमोस्ट उतनी ही है सेकंड रो में जितनी alcazar में है उतनी ही इसमें भी है, बस उसका व्हील बेस बड़ा है तो उसका प्लस पॉइंट बन जाता है, उसका बूट स्पेस या थर्ड रो, ये चीज़ है। अदरवाइज़ और कोई ज़्यादा डिफरेंस जो है वो सीट में यहाँ पर होता नहीं है जब आप सेकंड रो की अगर बात करते हैं तो। डेफिनेटली कलर मुझे पर्सनली वो थोड़ा सा ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, जो ब्राउन शेड है वो थोड़ा सा ज़्यादा प्रीमियम लगता है, ये बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है दिखने में। डेफिनेटली ये लाइट शेड अच्छा लगता है बट ज़्यादा गंदा हो जाता है, ये एक बात है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एसी वेंट्स दिए गए हैं बट चार्जिंग सॉकेट यहाँ नहीं है, और Phone के लिए होल्डर डेफिनेटली यहाँ पर दिया हुआ है। बट एक कमी लगी मुझे alcazar के अंदर, पीछे एसी वेंट का जो स्पीड है उसको कम ज़्यादा करने का ऑप्शन दिया जाना चाहिए था। अब देख लेते हैं यहाँ पर फ्रंट में कैसी है गाड़ी, तो क्रेटा पे देखते हैं, उसके बाद में alcazar की तरफ चलेंगे कि alcazar दिखने में कैसी लगती है। तो यहाँ पर आप लोग ये देख सकते हैं सॉफ्ट टच मटेरियल यहाँ पर नहीं है, सेम वैसा वहाँ पर भी नहीं है, दिखता है ये सॉफ्ट टच मटेरियल है, बट यहाँ पर एक ये बारीक सी स्टिचिंग्स जो है वो यहाँ पर कंपनी ने यूज़ करी है। सेंटर में यहाँ पर आर्म रेस्ट मिल जाता है और सिक्स स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स, ये एक डीजल वर्जन है, सेम इंजन है 1.5 लीटर का, उसमें भी 1.5 लीटर का, इसमें भी 115 horse power, 250 newton metre of torque and touch screen infotainment system इसमें यहाँ पर ये छोटी मिलती है बट उसमें बेसिक में भी 10.25 इंच की मिलती है, जिसमें इसमें अगर क्रेटा की बात करें तो वही टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम इसमें S X and S X optional में दिए गए हैं। आ, ये मैनुअल एसी इसमें मिलता है, उसमें बेस में भी ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको मिल जाता है। तो अब चलते हैं और एक बार स्टीयरिंग के साइड से भी एक बार देख लिया जाए। ओके, तो यहाँ पर अगेन सेम सारे स्विचेस जो नॉब्स हैं उनकी क्वालिटी भी ऑलमोस्ट सिमिलर ही रखी गई है और सीट हाइट एडजस्टेबल यहाँ पर भी मिल जाती है आपको। Steering wheel again flat bottom मिलता है, कोई इशू नहीं है। और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर अगेन इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही बेसिक मिलता है, बट उसके बेसिक में इसके जो काइंड ऑफ टॉप में जो मिलता है, टॉप ट्रिम में जो मिलता है, उस टाइप का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है। और नीचे ये पैडल वगैरह दिए गए हैं, तो इस टाइप का पूरा बनाया गया है क्रेटा के फ्रंट सीट्स को। और देख सकते हो फ्रंट में आप लोगों को ये सीट जो मिलती है डेडिकेटेड, आप लोगों को हेडरेस्ट मिलते हैं जो कि आप एडजस्ट कर सकते हैं, दैट्स ऑल. और यहाँ पर इस वेरिएंट में तो कोई एयर प्यूरीफायर वगैरह नहीं है, उसमें क्या कुछ है वो सब चीज़ें देख लेते हैं। तो आप लोगों ने देखा क्रेटा को अच्छे से कैसी ये दिखने में है। वेरिएंट्स पे प्लीज़ मत जाना बिकॉज जो अवेलेबल हुआ एक्सक्लूसिवली आप लोगों के लिए लेके आना था, दैट्स वाई मैंने ट्राई करा है मेरा बेस्ट देने का एंड आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। अब यहाँ पर देखो इंटीरियर में जैसे ही आप आते हैं तो थोड़ा सा प्रीमियम जो है वो आप लोगों को फील होना लगता है। सारे जो नॉब्स आप लोगों को मैंने बताया वो यहाँ पर हैं, बट डेफिनेटली जो आसपास के कलर हैं वो काफ़ी ज़्यादा इसको प्रीमियम जो है वो बना देते हैं, अपीलिंग जो है वो काफ़ी बढ़िया हो जाती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टीयरिंग व्हील जो है वो अगेन थोड़ा सा ज़्यादा प्रीमियम है, ज़्यादा फीचर रिच है। लेफ्ट साइड में आपको सारे मोड्स वगैरह के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, राइट साइड में आपको बेसिक मॉडल में क्रूज कंट्रोल वगैरह सभी चीज़ें मिल जाती है। जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो भी आप देख सकते हैं, जो क्रेटा में टॉप एंड में मिलता है उस टाइप का यहाँ पर दिया गया है। और इधर आप देख सकते हैं engine start stop button, traction control का स्विच वगैरह दिया है एंड सेंटर कंसोल बिल्कुल फुल्ली लोडेड है। अगर आप बेसिक मॉडल भी इसका ले लेते हैं तो मैं काफ़ी सेटिस्फाई हूँ। ये definitely six speed torque converter unit के साथ में है, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, और इसमें भी आपको ड्राइविंग कंट्रोल्स दिए गए हैं, ट्रैक्शन कंट्रोल का स्विच यहाँ पर दिया हुआ है, तीन ट्रैक्शन के मोड्स हैं, स्नो, मड और सैंड, और तीन यहाँ पर ड्राइव मोड दिए गए हैं। Electronic parking brake, auto hold function, view monitor भी यहाँ पर रखा गया है, ये आप देख सकते हैं। और बाकी सेंटर कंसोल का लेआउट जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है और ये एक बहुत ही ज़्यादा नेसेसिटी वाला फीचर यहाँ पर स्मार्ट एयर प्यूरीफायर भी इंटीग्रेट किया हुआ है। अब ये देखो सेम वही प्लास्टिक डैशबोर्ड, बट जो इसकी फिनिश है वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है। एसी के वेंट्स वगैरह जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम जो है वो दिखाई पड़ते हैं। तो ये सभी चीज़ें मिलती है अल्कज़ार में। तो आप लोगों ने देखी Alcazar एंड Hyundai Creta, दोनों में से कौन सी आपको पसंद आई मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। एक्सक्लूसिव वीडियो थी, प्लीज़ लाइक कर दो, बहुत ज़्यादा मेहनत करके दोनों गाड़ियाँ एक साथ अरेंज करी आप लोगों के लिए। और वन मोर थिंग, अगर मेरा ओपिनियन जानना है तो मैं आप लोगों को यही क्लियर कर रहा हूँ कि अगर आपकी रिक्वायरमेंट है कि आपके घर में दो तीन लोग ही हैं तो फिर आप क्रेटा के साथ जाइए, अदरवाइज इसका बेसिक मॉडल परचेस कर सकते हैं alcazar का, जो कि बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। जो Features ये ऑफर करता है कहीं से कहीं तक नहीं लगता कि ये बेसिक मॉडल है। इसमें जैसे दिखता है कि यार हेडलाइट थोड़े से काइंड ऑफ लो दी हुई है, जो व्हील्स हैं वो नॉर्मल स्टील रिम्स वगैरह दिए गए हैं, यहाँ पर ये सारी चीज़ें नहीं है। इंटीरियर में भी जब आप कभी बैठते हैं अपने फ्रेंड्स या फैमिली के साथ लेके जाते हैं तो ये थोड़ा सा काइंड ऑफ, अगर आप बेसिक मॉडल की तरफ जाते हैं तो लगता है ना कि लोअर सेगमेंट जैसा लगता है, फील करवाता नहीं इतना ज़्यादा प्रीमियम जितना आप पैसा देते हैं। बट यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा पैसा दे के जो बेसिक मॉडल अगर आप लेते हैं तो काइंड ऑफ सारी बेसिक जो नेसेसिटी वाली चीज़ें होती है वो सभी चीज़ें आपको मिल जाती है। अब आपका क्या थॉट्स है, क्या आपके ओपिनियन है, वो नीचे कमेंट करके ज़रूर से मैं पढ़ना चाहूँगा, तो एक बार फटाफट से जाके कमेंट्स कर सकते हैं। एंड कोई भी क्वेश्चन हो, डाउट्स हो, क्वेरी हो, नीचे कमेंट तो कर ही सकते हो, Instagram Facebook पे मैसेज भी कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर अच्छी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ कल इसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day and हाँ फ्रेंड्स, ड्राइव सेफ।